हेलो फ्रेंड्स, upsc exam में आपका स्वागत है। सो, आज हम क्लास इलेवेंथ Geography का लास्ट चैप्टर यहाँ पे करेंगे, chapter number sixteen biodiversity and the conservation. So यहाँ पे चैप्टर को फिनिश करेंगे और साथ में यहाँ पे बुक यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी फिजिकल Geography. सो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं। सो टॉपिक्स यहाँ पे जो कवर किए जाएंगे, biodiversity क्या होती है, आगे जो इसके तीन टाइप्स हैं इनके बारे में देखेंगे, फिर इंपॉर्टेंस क्या है इसकी, फिर आगे जो इसके थ्री टाइप्स हैं इनके बारे में देखेंगे, इकोलॉजिकल रोल क्या होता है, इकोनॉमिक रोल, साइंटिफिक रोल क्या है, इनके बारे में देखेंगे। फिर हम लॉस ऑफ biodiversity के बारे में देखेंगे, देन कंजर्वेशन किस प्रकार से हम इसे बचा सकते हैं वो देखेंगे, और हमें क्यों बचाना चाहिए इसे, इसके बारे में भी देखेंगे। क्लियर है? सो चैप्टर को फिनिश करेंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सो फर्स्ट यहाँ पे टॉपिक हम करेंगे biodiversity क्या होता है। सो biodiversity यहाँ पे क्या होता है कि variation of among living organism, मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें अलग अलग जो वेरिएशन पाई जाती है यहाँ पे अलग अलग सोर्सेज में, जैसे कि टेरेस्ट्रियल के ऊपर मेराइन जो सिस्टम होता है, मतलब समुंदर या पानी में जो पाए जाते हैं, डेजर्ट इकोसिस्टम में पाई जाती हैं, ये जितने भी यहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं, सो इन्हीं को क्या बोला जाता है यहाँ पे biodiversity बोला जाता है। और यहाँ पे जो इनका नेचुरल हैबिटेट होता है, क्लियर है, सो इन सभी को मिलाकर के यहाँ पे क्या होता है biodiversity, मतलब अलग अलग वेरिएशन हमें देखने को मिलती है। अब यहाँ पे जो biodiversity है, अब यहाँ पे ये कॉम्बिनेशन दो वर्ड से मिलके बना है, एक तो बायो, बायो का मतलब क्या होता है लाइफ, और डाइवर्सिटी का मतलब होता है वैरायटी, मतलब कि लाइफ में अलग अलग वैरायटी देखने को मिलेगी। क्लियर है। अब यहाँ पे जैसे कि प्लांट्स और यहाँ पे जो एनिमल्स, ठीक है, यहाँ पे जीव जंतु जितने भी आ जाएंगे यहाँ पे सभी को यहाँ पे मिला के एक biodiversity, मतलब कि लाइफ यहाँ पे जो अलग अलग वैरायटी यहाँ पे देखने को मिलती है। क्लियर है। तो इसे बोला जाता है biodiversity. तो यहाँ पे जो ट्रॉपिक वाला एरिया है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे अर्थ है, सो अर्थ यहाँ पे इक्वेटर जीरो डिग्री के ऊपर, इसके ऊपर वाला और जो इसके नीचे वाला ये वाला जो पोर्शन है, सो यहाँ पे आपको biodiversity बहुत ज्यादा मात्रा में देखने को मिलेगी, ये वाला जो एरिया होता है। और यहाँ पे क्या होगा, इसकी इकोलॉजिकल और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इसकी देखने को मिलेगी यहाँ पे, और ये हमें बहुत कुछ प्रोवाइड करता है, जैसे कि नरिशमेंट, हाउसिंग, फ्यूल, क्लॉथिंग, ठीक है, और भी बहुत सारे रिसोर्सेज यहाँ पे प्रोवाइड करता है। क्लियर है। तो यहाँ पे जो टूरिज्म होता है, सो इससे भी यहाँ पे बहुत सारा पैसा कमाया जा सकता है। क्लियर है। सो biodiversity यहाँ पे मेनली थ्री लेवल्स इसके देखने को मिलते हैं, first genetic, second species and third ecosystem diversity क्या होता है, सो इनके बारे में अभी हम देख लेते हैं। सो फर्स्ट यहाँ पे जेनेटिक डाइवर्सिटी क्या होता है, सो ये मेनली रेफर करता है जीन्स को।
ठीक है, तो यहाँ पे जो वेरियस लाइफ फॉर्म्स होती हैं सो उनमें मेनली जो बेसिक यहाँ पे स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा जिसकी वजह से उनमें वेरिएशन देखने को मिलती है वो जीन्स की वजह से देखने को मिलती है। सो जेनेटिक जो biodiversity होती है ये मेनली रेफर करती है variation of genes within species. जो स्पीशीज होती हैं उनमें जीन्स की वेरिएशन होना, तभी तो यहाँ पे जो अलग अलग स्पीशीज है वो अलग अलग पाई जाती हैं या देखी जाती हैं, ठीक है। उनका जो फिजिकल स्ट्रक्चर होता है वो मेनली जीन्स की वजह से होता है। तो यहाँ पे जो ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनकी यहाँ पे कुछ सिमिलैरिटीज होती है उनके फिजिकल करैक्टरिस्टिक्स में, जिन्हें स्पीशीज बोला जाता है। अगर हम ह्यूमन बींग्स की अगर हम बात करें तो ये होमोसेपियन ग्रुप से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में हमने हिस्ट्री क्लासेस में देखा था, ठीक है। हिस्ट्री का जो फर्स्ट चैप्टर है क्लास इलेवेंथ की, वो मेनली यहाँ पे, ठीक है, होमोसेपियंस यहाँ पे इसी चीज़ के ऊपर बेसिस पे है, ठीक है। I hope आप लोगों ने पढ़ा होगा, उसे देखा होगा। सो, यहाँ पे ह्यूमंस है वो बिलोंग करते हैं होमोसेपियन ग्रुप से, और यहाँ पे जो इनका करैक्टरिस्टिक्स होते हैं वो क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं। मतलब इनकी हाइट अलग देखने को मिलेगी, कलर, इनकी फिजिकल अपीयरेंस। सो ये कारण क्या है इसके पीछे? इसके पीछे जो कारण है वो है जेनेटिक डाइवर्सिटी यहाँ पे देखने को मिलती है। मतलब कि जीन्स यहाँ पे सभी में अलग अलग पाए जाते हैं जिसकी वजह से यहाँ पे अलग अलग देखने को मिलते हैं। अब जैसे हम यहाँ पे डॉग्स के बारे में देखें, अब यहाँ पे देखो ये जितने भी डॉग्स बैठे हैं आपको इनमें से कोई सिमिलैरिटीज देखने को मिली हैं? सभी क्या है यहाँ पे बिल्कुल ही डिफरेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे जो डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिलता है ये जीन्स की वजह से डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। क्लियर है? तो I hope आपको समझ में आया होगा। सो प्लांट्स में भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो अदर स्ट्रक्चर्स जैसे मेराइन सिस्टम है, ठीक है, वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। सो ये मेनली जीन्स की वजह से होता है। सो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे स्पीशीज डाइवर्सिटी क्या होती है ये देख लेते हैं। सो ये मेनली रेफर करते हैं कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पीशीज जो इनकी अलग अलग वैरायटी देखने को मिलती है एक पर्टिकुलर एरिया में, उसे क्या बोला जाता है, स्पीशीज डाइवर्सिटी देख बोला जाता है उसे। अब इसमें यहाँ पे प्लांट से लेके जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है, जो स्पीशीज डाइवर्सिटी होती है। सो यहाँ पे जो कुछ एरियाज होते हैं अब उसमें तो स्पीशीज यहाँ पे बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं एज कंपैरिजन टू अदर्स, ठीक है, उसके पीछे भी बहुत सारे कारण होते हैं। अब यहाँ पे जहाँ पे जो स्पीशीज बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है उस एरियाज को हॉटस्पॉट्स ऑफ डाइवर्सिटी बोला जाता है। क्लियर? तो यहाँ पे मैप दिया हुआ है हॉटस्पॉट्स इन द वर्ल्ड, ठीक है। तो ये जो डार्क वाले पोर्शन तो ये आपको देखने को मिलेंगे, सबसे ज़्यादा यहाँ पे मेडागास्कर में देखने को मिलेंगे। यहाँ पे 85% यहाँ पे प्लांट्स और एनिमल्स की यहाँ पे कैटेगरी देखने को मिलेगी पूरे विश्व में अगर कंपैरिजन किया जाए तो। क्लियर है, सिर्फ मेडागास्कर में। तो यहाँ पे बहुत सारी वेरिएशन देखने को मिलती हैं।
तो यहाँ पे कोई भी दो इंडिविजुअल्स यहाँ पे सेम स्पीशीज के, उसमें भी यहाँ पे एग्जैक्टली वो सेम नहीं होंगे। क्लियर है, उसमें भी बहुत सारे डिफरेंसेस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अब जैसे आप दो ह्यूमंस को ही लगा लो, दो ह्यूमंस क्या कभी भी सेम यहाँ पे देख सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं, उनमें यहाँ पे अपीयरेंस जो होती है वो यहाँ पे डिफरेंट देखने को मिलेगी। क्लियर है, तो इसे क्या बोला जाता है, इसे स्पीशीज डाइवर्सिटी बोला जाता है। तो आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं। सो अलग-अलग यहाँ पे ब्यूटीफुल इमेजेस यहाँ पे ली गई हैं, बहुत ही शानदार। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट है यहाँ पे इकोसिस्टम डाइवर्सिटी, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे थर्ड यहाँ पे जो पार्ट है, सॉरी थर्ड पार्ट नहीं, थर्ड यहाँ पे, थर्ड यहाँ पे टाइप है ये। सो इकोसिस्टम यहाँ पे क्या होता है कि collection of living and non living organisms, और यहाँ पे ये दोनों इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है। इकोसिस्टम यहाँ पे हमने लास्ट चैप्टर में डिटेल में देखा था इसके बारे में, क्लियर है। So ecological biodiversity mainly refer करते हैं यहाँ पे जो वेरिएशंस देखने को मिलती है प्लांट्स में और एनिमल स्पीशीज में, ठीक है। तो वेरिएशन जो देखने को मिलती है लिविंग टुगेदर, ठीक है, मतलब साथ में यहाँ पे रह रहे हैं और यहाँ पे ये कनेक्टेड है एक दूसरे के साथ फूड चेन से या फूड वेब से यहाँ पे कनेक्टेड है। क्लियर है, फूड चेन ये हम पहले पढ़ चुके हैं, सो यहाँ पे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। सो यहाँ पे सो इन्हें ऑब्जर्व किया जाता है अलग-अलग इकोसिस्टम्स में। तो यहाँ पे जो डाइवर्सिटी अलग-अलग इकोसिस्टम्स में, जैसे कि जैसे, अ, डेजर्ट हो गया, रेन फॉरेस्ट हो गया, मैनग्रोव्स हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे ये देखने को मिलेंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी, क्लियर है। So grassland, forest, desert area, ठीक है, तो दिस वन। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं, इंपॉर्टेंस देख लेते हैं biodiversity की क्या क्या इंपॉर्टेंस होती है। सो biodiversity और इसकी जो मेंटेनेंस है यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है यहाँ पे धरती के ऊपर रहने के लिए। biodiversity यहाँ पे मेनली जो ये कंट्रीब्यूट करता है बहुत सारे वेज में, जैसे कि डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन कल्चर। अब यहाँ पे ह्यूमन जो कल्चर है वो क्या करता है यहाँ पे, सो इनकी यहाँ पे डेवलपमेंट देखने को मिलती है biodiversity के कारण। इसी के यहाँ पे जो ह्यूमंस हैं, ह्यूमन कम्युनिटीज, आगे वो भी एक मेजर रोल प्ले करती है यहाँ पे डाइवर्सिटी को एक परफेक्ट शेप देने में, कि यहाँ पे जो उनका नेचर है, जैसे जेनेटिक स्पीशीज या इकोलॉजिकल जो लेवल्स हैं वहाँ पे इन्हें मैनेज किया जा सके, ठीक है। जैसे कि अभी ह्यूमंस के द्वारा यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा अलग-अलग कार्य किए जा रहे हैं यहाँ पे अलग-अलग स्पीशीज़ को बचाने के लिए, तो यहाँ पे ह्यूमंस भी यहाँ पे कुछ हद तक यहाँ पे एक रोल प्ले कर रहा है यहाँ पे इन्हें डेवलप करने के लिए, क्लियर है।
सो, यहाँ पे जो biodiversity यहाँ पे मेनली थ्री टाइप्स इसके देखने को मिलेंगे आगे, जो फॉलोइंग रोल्स जैसे इकोलॉजिकल, इकोनॉमिक और साइंटिफिक, इनके बारे में भी आगे हम देख लेते हैं। सो, इनकी इंपॉर्टेंस के बेसिस के ऊपर। सो इकोलॉजिकल रोल क्या होता है यहाँ पे biodiversity का, सो ये हम देख लेते हैं। सो यहाँ पे जो स्पीशीज़ होते हैं बहुत सारे यहाँ पे अलग अलग इनके द्वारा फंक्शंस किए जाते हैं इकोसिस्टम में। यहाँ पे कुछ भी इकोसिस्टम में यहाँ पे इवॉल्व यानी कि जो विकसित हो रहा है या सस्टेन यहाँ पे जो रह रहे हैं, सो वो यहाँ पे बिना किसी रीज़न के यहाँ पे नहीं हो रहा, उसके पीछे कोई ना कोई एक रीज़न है, ठीक है। जो भी यहाँ पे कुछ देखने को मिल रहा है इकोसिस्टम में, उसके पीछे एक कारण देखने को मिलता है। सो, यहाँ पे इसका मतलब क्या है कि हर ऑर्गेनिज्म यहाँ पे अपनी ज़रूरतों को तो पूरा कर रहा है, लेकिन साथ में वो क्या कर रहा है, यहाँ पे जो दूसरे ऑर्गेनिजम्स हैं उनके लिए भी यहाँ पे मददगार साबित होता है, उनके लिए भी यहाँ पे कुछ ना कुछ यहाँ पे यूजफुल होता है या कंट्रीब्यूट आगे उन्हें कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्पीशीज होते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पे जो एनर्जी होती है उसे कैप्चर करते हैं और स्टोर करते हैं, आगे उन्हें प्रोड्यूस करते हैं, डिकम्पोज करते हैं। यहाँ पे जो ऑर्गेनिक मटेरियल होते हैं, यहाँ पे जो साइकिल वाटर होता है उसे यहाँ पे मदद करते हैं उसे कंप्लीट करने में, और न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं थ्रू आउट द इकोसिस्टम उसे प्रोवाइड करने में मदद करते हैं। जो एटमॉस्फेरिक गैसेज होती है उसे फिक्स करने में या कन्वर्ट करने में मदद करते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने लास्ट में देखा था, लास्ट चैप्टर में, जो नाइट्रोजन गैसेज हैं, ठीक है, जो एयर में 78% पाई जाती है, इसे हम डायरेक्टली कंज्यूम नहीं कर सकते कुछ स्पीशीज़ को छोड़ के, तो ये उन्हें अमोनिया में जैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं अमोनिया में कन्वर्ट करने के बाद यहाँ पे जैसे अमोनिया जो होती है उसे प्लांट्स को यहाँ पे दिया जाता है एज ए फर्टिलाइज़र, खाद के तौर पे, ठीक है। आगे जो अमोनिया होता है उसे नाइट्रेट्स में कन्वर्ट किया जाता है। आगे कुछ और बैक्टीरियाज होते हैं जो नाइट्रो नाइट्रेट्स को फिर से नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर देते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पे जो भी हो रहा है यहाँ पे वो मेनली एक इकोसिस्टम को यहाँ पे बनाने के लिए, ठीक है, यहाँ पे किया जा रहा है। सभी की यहाँ पे ज़रूरतें हैं, वो अपना कार्य यहाँ पे कर रहे हैं इकोसिस्टम में, क्लियर है। सो रेगुलेट करने में मदद करते हैं यहाँ पे क्लाइमेट में। यहाँ पे ये जो फंक्शंस हैं सो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इकोसिस्टम फंक्शंस के लिए और ह्यूमन सर्वाइवल के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं यहाँ पे। सो यहाँ पे जितना डाइवर्स इकोसिस्टम होगा उतना ही यहाँ पे बेटर चांसेस होंगे यहाँ पे स्पीशीज के सर्वाइव करने में, क्लियर है। तो इसीलिए हमें इसे नष्ट नहीं करना चाहिए, हमें इसे ज़्यादा से ज़्यादा कंजर्व करना चाहिए, प्रिजर्व करना चाहिए, इसे सुरक्षित रखना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। ये जो इकोसिस्टम होता है, जो जितने भी स्पीशीज़ होते हैं, सो इन्हें बचाने का प्रयास करना चाहिए, हमें अपने लालच के लिए इन्हें नहीं मारना चाहिए, क्लियर है। तो यहाँ पे तो यहाँ पे बेटर चांसेस यहाँ पे प्रोवाइड कर रही हैं जो स्पीशीज़ होती हैं सर्वाइव करने के लिए। बेशक यहाँ पे बहुत सारी कठिनाइयाँ आ रही हैं या इनके ऊपर अटैक्स हो रहे हैं, लेकिन इसके परिणाम, परिणाम स्वरूप ये हमें बहुत ज़्यादा यहाँ पे ये प्रोडक्टिव हो जाता है, ठीक है। मतलब कि हमें बहुत कुछ यहाँ पे नेचर से या स्पीशीज़ से मिल रहा है। So loss of the species, अगर तो इनका लॉस होगा तो इसमें क्या होगा कि यहाँ पे जितना भी सिस्टम यहाँ पे है तो ये सब कुछ खत्म हो जाएगा, ठीक है। धीरे धीरे यहाँ पे जो ह्यूमंस यहाँ पे एग्जिस्टेंस है वो भी खत्म हो जाएगी, क्लियर है। इसलिए हमें यहाँ पे जो नेचर है उसमें इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट मूव करते हैं। सो प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। और साथ में यहाँ पे पेजेस के भी लिंक गिवन है, Instagram, Facebook, ट्विटर, इन्हें भी आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे इकोनॉमिक रोल देख लेते हैं biodiversity का क्या होता है। सो, जितने भी ह्यूमंस हैं यहाँ पे biodiversity यहाँ पे इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज है यहाँ पे, जैसे कि हम क्रॉप डाइवर्सिटी की बात करें सो इन्हें एग्रो biodiversity बोला जाता है। सो biodiversity यहाँ पे जो एक रिजर्वायर है यहाँ पे रिसोर्सेज का, ठीक है, यहाँ पे जो संसाधन होते हैं उनका एक भंडार है यहाँ पे बहुत बड़ा। सो जिसमें यहाँ पे मैन्युफैक्चर ऑफ फूड, जो फार्मास्यूटिकल्स और यहाँ पे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स जो होते हैं, सो इन्हें मैन्युफैक्चर करने में मदद करते हैं यहाँ पे, क्लियर है। सो यहाँ पे जो crops, live stock, fishery, forest, यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे पाए जाते हैं। जो वाइल्ड प्लांट्स जैसे कि चिंचोना हो गया, फॉक्स ग्लोव हो गया प्लांट्स, ये मेडिकल जो पर्पस के लिए बहुत ज़्यादा इनका इस्तेमाल किया जाता है। Wood, fibre, perfumes, lubricants, rubber, resins, poison, corks, ठीक है, यहाँ पे जितने भी ड्राइव हुए हैं प्लांट स्पीशीज से ड्राइव होते हैं, इनकी भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देखने को मिलती है। नेशनल पार्क्स, सेंचुरीज यहाँ पे जो हैं टूरिज्म के लिए एक अट्रैक्टिव प्लेस होती है, यहाँ पे टूरिज्म्स आते हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ क्या है कि इकोनॉमिक रोल यहाँ पे प्ले करता है, इससे क्या बहुत ज़्यादा मुनाफा कमाया जा सकता है अगर इनकी सही से देखभाल यहाँ पे की जा सके, क्लियर है। तो नेक्स्ट यहाँ पे साइंटिफिक रोल देख लेते हैं क्या क्या होते हैं। सो साइंटिफिक रोल में यहाँ पे जो biodiversity है ये इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पे जो ईच स्पीशीज, यहाँ पे जितनी भी स्पीशीज है वो हमें कुछ क्लू देते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे जो लाइफ है वो विकसित हुई है या आगे लाइफ में होने वाली है, ठीक है। हमें यहाँ पे पहले से क्लू दे देती है, बता देती है यहाँ पे कि क्या होने वाला है या क्या नहीं होगा, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर बात करें, जैसे अर्थक्वेक्स आते हैं, अर्थक्वेक्स जो आते हैं सबसे पहले जैसे जो हाथी होते हैं उन्हें पता चल जाता है कि हाँ अर्थक्वेक आने वाला है, क्लियर है। तो biodiversity यहाँ पे मेनली हेल्प करती है हमें समझने के लिए जो फंक्शंस या रोल होते हैं हर स्पीशीज़ के, उन्हें समझने के लिए कि यहाँ पे जो इकोसिस्टम है वो रह रहे हैं, ठीक है, जिसमें हम भी यहाँ पे रह रहे हैं, उसे समझने में मदद करती है। सो, यहाँ पे हमें फोकस करना चाहिए कि हम यहाँ पे जहाँ पे रह रहे हैं और यहाँ पे जो दूसरी स्पीशीज़ रह रही हैं उन्हें भी यहाँ पे रहने का अधिकार होना चाहिए कि वो अपनी मर्जी से वहाँ पे रह सकें, ठीक है, जो स्पीशीज़ होती हैं।
जैसे कि हम क्या कर रहे हैं, जो जंगल हो रहे जंगल हैं उन्हें काट कर हम अपने यूज़ के लिए यहाँ पे बन, यहाँ पे अपने इस्तेमाल के लिए वो जगह यहाँ पे ले रहे हैं। अब वहाँ पे जो स्पीशीज़ हैं, ठीक है, अब वो कहाँ पे जा रही हैं, वो यहाँ पे ह्यूमंस सेटलमेंट्स की तरफ मूव करना उन्होंने शुरू कर दिया है। क्लियर है? तो यहाँ पे उनका बाद में शिकार किया जाता है। तो इस प्रकार की एक्टिविटी यहाँ पे बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है आज के समय में। सो यहाँ पे हमारी एक नैतिक जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए वो क्या होना चाहिए, ईच एंड एवरी स्पीशीज़ हम अलॉन्ग विद अस, ठीक है, हम भी यहाँ पे, सो, सभी को यहाँ पे एग्जिस्ट करने का यहाँ पे राइट है, अधिकार है, सभी यहाँ पे रह सकते हैं। तो हमें यहाँ पे उनके लाइफ में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, हमें भी उनके लिए सोचना चाहिए जितनी भी स्पीशीज़ होती हैं। क्लियर है? सो ह्यूमंस यहाँ पे क्या कर रहा है कि जो ह्यूमंस होते हैं उन्हें यहाँ पे अपने ही एक्सटिंक्शन का कारण नहीं बनना चाहिए, ठीक है। ऐसा ना हो कि यहाँ पे वो बिल्कुल ही यहाँ पे इन्वायरमेंट को तहस नहस कर दे, बाद में यहाँ पे वो खुद भी यहाँ पे एक्सटिंक्ट हो जाए, ठीक है, ह्यूमन जो कैटेगरी है। तो biodiversity यहाँ पे प्रिजर्व यहाँ पे करती है अलग अलग कल्चर्स जो अलग अलग यहाँ पे हेरिटेज होते हैं उसे। सो इसलिए हमें यहाँ पे कंजर्व करना biodiversity को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्लियर है? सो यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे लॉस देख लेते हैं biodiversity के क्या क्या हैं। सो लास्ट फ्यू डिकेड्स की अगर हम बात करें, दशकों की बात करें, तो यहाँ पे ह्यूमन जो पॉपुलेशन है वो तो ग्रो हो रही है, साथ में यहाँ पे जो नेचुरल रिसोर्सेज की कंजम्पशन है वो भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज यहाँ पे देखने को मिल रही है। मतलब कि बहुत सारे रिसोर्सेज को यहाँ पे जो ह्यूमंस हैं वो यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे। तो नेचुरल रिसोर्सेज से यहाँ पे एक बात याद आती है। सो महात्मा गांधी के द्वारा एक बात बोली गई थी कि यहाँ पे नेचर में इंसानों की ज़रूरत को पूरा करने के लिए कुदरत के बाद बहुत कुछ है, लेकिन इंसान के लालच को पूरा करने के लिए कुदरत के पास कुछ भी नहीं है। क्लियर है? तो इसलिए यहाँ पे अपनी ज़रूरतों को यहाँ पे फुलफिल करना उचित है, यहाँ पे ठीक है। लेकिन हम इसके आगे अगर बढ़ जाएं तो हम अगर बिल्कुल ही नेचर को तहस नहस करने लग जाएं तो यहाँ पे बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न हो जाएगी। क्लियर है? तो यहाँ पे तो इसकी वजह से यहाँ पे लॉस ऑफ स्पीशीज़ देखने को मिलता है, उनके हैबिटेशन को भी, जो उनका घर है उससे भी नुकसान देखने को मिल रहा है अलग अलग पार्ट्स में ऑफ द वर्ल्ड. जो ट्रॉपिकल रीजन है, अगर यहाँ पे बात करें तो टोटल एरिया जो वर्ल्ड का है वो कितने यहाँ पे वन फोर्थ है, ठीक है। यहाँ पे जो ट्रॉपिकल एरिया है, जैसे इक्वेटर हो गया जीरो डिग्री, ये जो ट्रॉपिकल एरिया है tropic of Cancer, tropic of Capricorn के बीच में, यहाँ पे ये जो एरिया ये कितना है ट्वेंटी फाइव परसेंट है पूरे विश्व का, ठीक है, पूरे अर्थ का।
और यहाँ पे three fourth of the human population रहती है। यहाँ पे कितनी 75% ह्यूमन पॉपुलेशन रहती है यहाँ पे इस एरिया में। क्लियर है? तो आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा ये ह्यूमन पॉपुलेशन एरिया यहाँ पे ओवर एक्सप्लोशन यहाँ पे देखने को मिलते हैं। सो, इनके द्वारा यहाँ पे क्या किया जा रहा है, रिसोर्सेज का यहाँ पे ओवर एक्सप्लोइटेशन किया जा रहा है। यहाँ पे डिफॉरेस्टेशन बहुत ज़्यादा मात्रा में किया जा रहा है। डिफॉरेस्टेशन मतलब कि जंगलों को काटा जा रहा है बहुत बड़ी मात्रा में अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए इतनी बड़ी पॉपुलेशंस को। तो ऐसे में यहाँ पे जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट एरियाज है यहाँ पे 50% स्पीशीज़ देखने को मिलती है अर्थ की, और यहाँ पे जो नेचुरल हैबिटेट्स हैं उनकी डिस्ट्रक्शन देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो इंटायर बायोस्फीयर है वो भी यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा इसी वजह से। तो नेचुरल कैलेमिटीज़ होना यहाँ पे ऑब्वियस है। अगर तो ये सब कुछ चलता रहा तो नेचुरल कैलेमिटीज़ जो संकट है वो भी देखने को मिलेंगे, जैसे अर्थक्वेक्स, फ्लड, वोल्केनिक इरप्शन, ज्वालामुखी पहाड़ का फटना, फॉरेस्ट जंगलों में आग लग जाना, ड्राउट की समस्या हो गया, ठीक है। तो ये सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा। और जो फ्लोरा फाउना है यानी कि जो वनस्पति और जीव जंतु हैं अर्थ के, उसे भी यहाँ पे डैमेज यहाँ पे हो रहे हैं। सो यहाँ पे एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा biodiversity में। सो पेस्टिसाइड्स और अदर पॉल्यूटेंट्स जो होते हैं जैसे हाइड्रोकार्बन्स हो गया, टॉक्सिक हैवी मेटल्स हो गया, अब ये क्या कर रही है यहाँ पे, ये जो वीक और सेंसिटिव स्पीशीज़ होते हैं उन्हें ख़त्म कर रहा है, उन्हें मार रहा है यहाँ पे ये, ठीक है। तो स्पीशीज़ यहाँ पे जो, जो स्पीशीज़ यहाँ पे नेचुरल इनहेबिटेंट्स की नहीं है, मतलब कि यहाँ पे जो लोकल हैबिटेट है वहाँ की नहीं है, उसे इंट्रोड्यूस किया गया है उस सिस्टम में कहीं और से लाकर, ठीक है। तो उसे क्या बोला जाएगा, उसे एक्सोटिक स्पीशीज़ बोला जाएगा। मतलब कि जैसे यहाँ पे एक इकोसिस्टम है, तो यहाँ पे इकोसिस्टम है, ठीक है, तो यहाँ पे लोकल यहाँ पे डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी, जैसे प्लांट्स की अगर बात करें तो हम, लेकिन हम यहाँ पे बाहर से एक अलग यहाँ पे जो प्लांट की वैरायटी है यहाँ पे उसे हम यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो नई प्लांट की वैरायटी हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं उसे एक्सोटिक स्पीशीज़ बोला जाएगा, ठीक है, यानी कि विदेशी जो प्रजाति होगी उसकी वो बोला जाएगा। तो यहाँ पे लास्ट फ्यू डिकेड से यहाँ पे कुछ एनिमल्स जैसे टाइगर, एलिफेंट्स, रीनो हो गया, ठीक है, जो गैंडा होता है, क्रोकोडाइल, मिंक्स, बर्ड्स, ठीक है, यहाँ पे इनका बहुत ज़्यादा यहाँ पे हंटिंग की जा रही है, शिकार किया जा रहा है शिकारियों के द्वारा। सो मेनली यहाँ पे सींग, यहाँ पे जो दांत होते हैं हाथी के या जो उनकी खाल होती है, ठीक है, चमड़ा होता है, सो उसके लिए इनका शिकार किया जा रहा है बहुत ही बेरहमी से। तो इसके ऊपर रोक लगानी चाहिए, ठीक है, ये हम आगे देखेंगे वैसे। तो, तो यहाँ पे ये जो कैटेगरीज है इन्हें एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। अब यहाँ पे जो आई है international union of conservation of nature and natural resources, ठीक है, सो IUCN। अब यहाँ पे इसने क्लासीफाई किया है कि जो थ्रेटेंड स्पीशीज है, मतलब जो संकट में है प्लांट्स और एनिमल्स की, इनकी थ्री कैटेगरीज बनाई गई हैं। तो तीन कैटेगरीज कौन कौन सी है वो हम देख लेते हैं। सो पहली है यहाँ पे एंडेंजर्ड स्पीशीज। सो इसमें क्या क्या है, यहाँ पे वो वाली स्पीशीज को मिलाया गया है जिनका यहाँ पे लुप्त होने का खतरा यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, मतलब कि वो लुप्त होने की कगार के ऊपर पहुँच चुके हैं, कभी भी वो यहाँ पे ख़त्म हो सकती है स्पीशीज। सो यहाँ पे IUCN के द्वारा जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पब्लिश की गई है एंडेंजर्ड स्पीशीज की वर्ल्ड वाइड, सो इसे यहाँ पे एक रेड लिस्ट है यहाँ पे उसमें रखा गया है। क्लियर है। सो रेड लिस्ट में यहाँ पे कुछ नेम्स हैं जैसे कि वाइट वैलिड हरन, ठीक है, यहाँ पे। सो आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने सभी की पिक्चर्स ली गई हैं। सो यहाँ पे इनकी जो कैटेगरी है वो रेड बुक में यहाँ पे रखी गई है एंडेंजर्ड स्पीशीज़ की। क्लियर है। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे वल्नरेबल स्पीशीज़ क्या होते हैं। सो इसमें यहाँ पे जो इंक्लूड है स्पीशीज़ वो वाली कि जो यहाँ पे आने वाले फ्यूचर्स में वो एक्सटिंक्ट हो सकते हैं, मतलब कि उनके खतरा यहाँ पे आने वाले समय में बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। सो इसके पीछे यहाँ पे जो कारण है, मतलब कि उनके जो खतरा है यहाँ पे, अगर उन फैक्टर्स को यहाँ पे कम नहीं किया गया तब तो यहाँ पे ये डेफिनेटली एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। तो इसलिए यहाँ पे इनकी एश्योरेंस दी गई है कि इन्हें तो सर्वाइवल के लिए गवर्नमेंट के द्वारा कुछ कदम उठाने चाहिए, क्योंकि इनकी जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हो चुकी है। क्लियर है। तो यहाँ पे इनके कुछ ये एग्जांपल्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप इनके डेफिनेशंस जो वल्नरेबल स्पीशीज़ हैं वो देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे बारहसिंगा हो गया, ब्लैक बग हो गया, ठीक है, लंगूर हो गया, यहाँ पे नीलगिरी, रेड पांडा हो गया। So this one. So next यहाँ पे लास्ट है रेयर स्पीशीज। रेयर स्पीशीज यहाँ पे जो पॉपुलेशन है यहाँ पे इस स्पीशीज की वो बहुत ही ज़्यादा कम देखने को मिलती है। यहाँ पे ये लिमिटेड जो एरियाज है वहाँ पे बिल्कुल ही सीमित देखने को मिलती है, या जो बहुत बड़े एरियाज है वहाँ पे ये स्कैटर्ड यहाँ पे फैले हुए हैं। क्लियर है। सो ये रेयर स्पीशीज में देखने को मिलते हैं। सो, अगर आपको नोट्स चाहिए पीडीएफ फाइल के फॉर्मेट में बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर मिल जाएंगे। कमेंट सेक्शन में नंबर गिवन है, मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर सकते हैं, तो ये सभी फाइल्स आपको मिल जाएंगी। तो नेक्स्ट यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ biodiversity के बारे में देख लेते हैं। So government of India along with the 155 other nations, तो क्या हुआ था कि यहाँ पे जून 1992 को ब्राज़ील का जो रियो डी जेनेरियो यहाँ पे एक अर्थ समिट सबसे पहले की गई थी। सो इसमें बहुत सारी यहाँ पे मल्टीनेशनल कंपनीज या अलग-अलग, अ, जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने पार्टिसिपेट करा था, ठीक है। यहाँ पे तो इसमें यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट यहाँ पे जो एक्शंस लिए गए थे biodiversity को कंजर्व करने के लिए, क्या क्या स्ट्रैटेजीज अपनाई जानी चाहिए, वो इसमें भी यहाँ पे बात की गई थी। क्लियर है। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या क्या यहाँ पे बोला गया था। यहाँ पे जितनी भी वैरायटीज़ हैं, food, timber, plants, livestock, microbes, जो एग्रीकल्चर एनिमल्स, उन सबको यहाँ पे कंजर्व किया जाना चाहिए।
सो इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिजम्स जो हैं उन्हें आइडेंटिफाई किया जाना चाहिए और उन्हें कंजर्व करना चाहिए। यूनिक इकोसिस्टम्स जो हैं उन्हें सबसे पहले प्रिजर्व करना चाहिए। जो यूनिक इकोसिस्टम मतलब कि जो ख़त्म होने की कगार पे हैं, ठीक है, तो उन्हें रिसोर्सेज यहाँ पे इन्हें सही से इनका इस्तेमाल किया जाना चाहिए, ठीक है। तो अभी जैसे लास्ट में हमने डेफिनेशन इसके बारे में देखी थी, महात्मा गांधी के द्वारा जो बातें बोली गई थी यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्सेज के बारे में, नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में जिनका ह्यूमन यूज़ कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे जो पोचिंग, हंटिंग यहाँ पे जो वाइल्ड एनिमल्स की की जाती है, अब इसे यहाँ पे रोकना चाहिए। रिजर्व्स और जो प्रोटेक्टेड एरियाज हैं इन्हें यहाँ पे केयरफुली इन्हें डेवलप करना चाहिए। और यहाँ पे जो लेवल ऑफ पॉल्यूटेंट्स है, मतलब कि जो पोल्यूशन लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, इसके पीछे क्या कारण है, इसकी रोकथाम करनी चाहिए। डिफॉरेस्टेशन, अब इसे बिल्कुल ही यहाँ पे ख़त्म कर देना चाहिए, मतलब कि इसे इस चीज़ को नहीं होना चाहिए। डिफॉरेस्टेशन मतलब कि अफॉरेस्टेशन होनी चाहिए। डिफॉरेस्टेशन मतलब कि जंगलों की जैसे बहुत ज़्यादा यहाँ पे कटाई चल रही है, इसे रोकना चाहिए। और अफॉरेस्टेशन का मतलब होता है कि जंगलों को यहाँ पे लगाना चाहिए, जो पेड़ पौधे हैं उसे ज़्यादा से ज़्यादा लगाना चाहिए। इन्वायरमेंटल लॉज यहाँ पे इसे स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाना चाहिए। यूज़फुल और जो इंडेंजर्ड स्पीशीज़ प्लांट्स की, एनिमल्स की यहाँ पे इसे कंजर्व करना चाहिए। इनका जो नेचर है यहाँ पे आर्टिफिशियल हैबिटेट्स है वो बनाना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे पब्लिक अवेयरनेस होनी चाहिए। जब तक पब्लिक अवेयरनेस नहीं होगी तब तक ये ऐसे ही डिक्रीज़ होते रहेंगे, ठीक है। हम यहाँ पे गवर्नमेंट के ऊपर बिल्कुल भी यहाँ पे डिपेंडेंट नहीं रह सकते कि वो सभी काम करेंगे। ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सभी ह्यूमंस की है, तो इसलिए सभी ह्यूमंस को आगे आना चाहिए और यहाँ पे इस चीज़ को समझना चाहिए, इसकी गंभीरता को समझना चाहिए और यहाँ पे सभी को एक स्टेप्स यहाँ पे उठाने चाहिए। क्लियर है? सो, यहाँ पे इंपॉर्टेंट टू नोट यहाँ पे देख लेते हैं, to protect, preserve and propagate variety of जो स्पीशीज़ होती हैं विद इन नेचुरल, उनकी जो बाउंड्रीज होती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पे wild life protection act 1972 पास किया था। सो इसमें यहाँ पे नेशनल पार्क्स जो सेंचुरीज हैं वो इस्टेब्लिश की गई थी, बायोस्फीयर्स यहाँ पे डिक्लेयर किए गए थे। सो यहाँ पे जो कुछ कंट्रीज हैं जो सिचुएटेड है ट्रॉपिकल रीजन, ट्रॉपिकल रीजन, ठीक है, तो मैंने बताया था जैसे इक्वेटर हो गया जीरो डिग्री, ये tropic of Cancer, tropic of Capricorn, ये वाला जो एरिया है। सो यहाँ पे mainly large number of world species diversity देखने को मिलती है, जिसे मेगा डाइवर्सिटी सेंटर्स बोला जाता है। तो यहाँ पे टोटल बारह सेंटर्स देखने को मिलेंगे। तो हम पहले हम इसे देख लेते हैं यहाँ पे मैप में, क्लियर है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे ये जो ट्रॉपिक रीजन है, सो मेनली यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे बारह सेंटर्स यहाँ पे जैसे मैक्सिको, कोलंबिया, इक्वेडर, पेरू, ब्राज़ील, ठीक है, तो ये सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सो पढ़ लेना एक बार। आई यू सी एन यहाँ पे आइडेंटिफाई किया है कुछ एरियाज biodiversity हॉट स्पॉट्स, ठीक है, अभी जो हमने डायग्राम में देखा। सो मेडागास्कर यहाँ पे 85% प्लांट्स और एनिमल्स यहाँ पे पाए जाते हैं और कहीं पे भी इतने ज़्यादा यहाँ पे नहीं पाए जाते। सो मेडागास्कर आपको अफ्रीका के साथ में यहाँ पे ये वाला एरिया जो है ये मेडागास्कर देखने को मिलेगा। क्लियर है। सो मैप आपको साथ साथ में करते रहना चाहिए अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो। वैसे भी यहाँ पे यूपीएससी के लिए भी मैंने जैसे एंशिएंट हिस्ट्री शुरू हो चुकी है, अब उसके यहाँ पे 24 लेक्चर अपलोड हो चुके हैं। साथ में हम यहाँ पे जो Geography की क्लासेस हैं यूपीएससी के लिए डिटेल में इसी प्रकार नोट्स के साथ यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। So why should you conserve biodiversity, अब हमें biodiversity को क्यों कंजर्व करना चाहिए इसके बारे में देख लेते हैं। सो, यहाँ पे बिलीव किया जाता है कि जो एरिया यहाँ पे जहाँ पे हायर स्पीशीज़ देखने को मिलती है, जहाँ पे जो प्लांट्स या एनिमल्स की स्पीशीज़ बहुत ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलती है, वो इन्वायरमेंट जो एरिया होता है वो ज़्यादा स्टेबल होता है एज कंपैरिजन टू जहाँ पे लो स्पीशीज़ पाई जाती है, बहुत ही कम स्पीशीज़ पाई जाती हैं। सो, यहाँ पे हम डायरेक्टली डिपेंड करते हैं अलग अलग जो स्पीशीज़ है प्लांट्स की, ठीक है, इनके ऊपर हम निर्भर रहते हैं खाने के लिए या दवाइयों के लिए, ठीक है, हम इनके ऊपर निर्भर करते हैं। Similarly we depend on various species जो एनिमल्स की होती है, माइक्रोब्स की होती है, ठीक है, अलग अलग रीजंस है इसके पीछे। हम यहाँ पे दो तीन चैप्टर्स में इनके बारे में भी पढ़ रहे हैं कि कैसे जो माइक्रोब्स हैं नेचर में वो क्या क्या रोल अदा कर रहे हैं, जिसके कारण यहाँ पे सभी को यहाँ पे बेनिफिट्स देखने को मिलता है। सो biodiversity यहाँ पे अगर तो ये लॉस्ट हो गया, ठीक है, तो इसकी वजह से जैसे loss of habitat, over exploitation of resources, climate change, pollution या invasion, exotic species, diseases, humans, ठीक है, तो ये सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा। सो ये यहाँ पे ये मेनली कारण है। सो यहाँ पे कि ये हमें जो इकोनॉमिक और एथिकल बेनिफिट्स यहाँ पे प्रोवाइड करती है। सो इसीलिए यहाँ पे हमारी ये ड्यूटी बनती है कि हम यहाँ पे जो biodiversity है इसे कंजर्व कर सके, ठीक है, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है biodiversity को कंजर्व करना। सो आई होप आपको यहाँ पे चैप्टर समझ में आया होगा। इसी के साथ क्लास इलेवेंथ की Geography, physical geography finish होती है। वीडियो अच्छा लगे तो एटलीस्ट इसे लाइक और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। कंप्लीट यहाँ पे आपको कोचिंग फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है, कोचिंग की ज़रूरत नहीं अगर आप इस चैनल को फॉलो कर रहे हैं तो। अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, हैव अ फैंटास्टिक डे।